भाई लड़की को मैंने number diya और number दिए हुए तीन दिन हो गए, एक हफ्ता हो गया, पंद्रह दिन हो गए, लेकिन बहन जो call नहीं आई। तो आज इस video का टॉपिक आपको पता चल ही गया होगा कि क्या होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं, आपने Ladki ko number diya, चाहे कहीं भी दिया हो, चलते फिरते दिया हो या किसी पार्टी में दिया हो, उस लड़की ने आपको call क्यों नहीं किया, क्या वजह है इसके पीछे, क्या कारण है, क्या गुत्थी हो सकती है जो उसने आपको call नहीं किया। और इस टॉपिक को कवर मैंने इसलिए किया है क्योंकि कुछ लड़कों के बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि भाई मैंने लड़की को यहाँ number दे दिया, वहाँ number दे दिया, मैंने लड़की को पार्टी में number दिया था, लेकिन यार उस लड़की की call नहीं आई। तो इसके बारे में ही मैं आपको पांच बातें बताने वाला हूँ कि वो लड़की आपको call क्यों नहीं करती जिसको आप number देकर आते हो। तो आप कर दो video को लाइक और मैं चलता हूँ video के मेन मुद्दे की तरफ। देखो भाई, पहली बात यह है, अगर आपको लड़की की call अभी तक नहीं आई है तो नाइन्टी परसेंट अब नहीं आने वाली। मुझे पता है कुछ लड़कों को ये बात सुनकर बहुत ज्यादा बुरा लग रहा होगा और खासकर उन लड़कों को बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा होगा जो लड़की को दो तीन दिन पहले या हफ्ता पहले number देकर आए हैं, और वो लड़के इस ख्याल में खोए होंगे कि लड़की की अब call आ जाएगी, अब call आ जाएगी, लेकिन भाई call आती ही नहीं है। और भाई इतना ख्यालों में मत खो, खोगे तो भाई ख्यालों में खोते ही चले जाओगे, पता नहीं चलेगा कि कहाँ आ गए। और एक बात और दिमाग में डाल लो, जो पार्टी में या कहीं भी आपका number ले सकती है, उस लड़की को अगले दिन तुमसे अच्छा कोई और लड़का मिलेगा, वो उसका भी number ले सकती है। और ये भी मत सोचना कि पंद्रह मिनट में उसको आप पर क्रश हो गया था जब आपने उसको अपना number दिया था और जब आप उससे आई कॉन्टैक्ट कर रहे थे। हाँ वो बात अलग है, आप उसके दीवाने हो गए हो और उसके ख्यालों में खोए हुए हो कि अब call आ जाएगी। तो अब चलते हैं दूसरी बात की तरफ, जिससे आप और ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाओगे। देखो भाई, लड़कियों के पास ना कभी भी लड़कों की कमी रही ही नहीं है, और ये एक बहुत बड़ी वजह है जिससे Ladkiyan कई बार call नहीं करती हैं। हाँ वो number जरूर ले लेती हैं और number लेते वक्त वो इतना तेजपंथी दिखाती हैं कि आपको ऐसा लगेगा कि ये बंदी ना कसम से call जरूर करेगी, और जब call करने की बारी आती है तो वो नकली करवा देती है। अब मैं आपको अपना एग्जाम्पल बताता हूँ। एक शादी में मैं एक लड़की को number देकर आया। Number देने में तो भाई मुझे ज्यादा मुश्किल नहीं हुई, लेकिन भाई पेन पेपर का जुगाड़ करने में मुझे बहुत ज्यादा मुश्किल हुई थी। फिर जैसे तैसे मैंने पीछे जाके बावर्चियों से लेके पेन पेपर का जुगाड़ किया और उस लड़की को number दिया। लेकिन भाई अगले दिन मेरे साथ बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो गई। जब मैं उस लड़की के call का वेट कर रहा था तो उसके बाप का call आया। अब क्यों आया भाई, एक बार आप नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना, मैं तो कंफ्यूज हो गया था। तो अब चलते हैं तीसरी बात की तरफ, जिससे आप और ज्यादा सही से समझ पाओगे। देखो भाई, जब आप लड़की को number देते हो तो उस वक्त अगर वो सही जगह पर चला जाता है तो बढ़िया हो जाता है। सही जगह से मेरा मतलब है अगर लड़की उसे ऐसी जगह महफूज कर लेती है जहां उसे पता रहे, क्योंकि शादी पार्टी की चकाचौंध ऐसी होती है जिसमें खुद का पता नहीं चलता, वो तो फिर भी number है। और फिर वही बात आ जाती है, लड़कियों के पास ना कभी भी हम जैसे लौंडों की कमी नहीं होती है जो वो हमारा number संभाल के रखेगी। और वो यार कागज पर लिखा हुआ एक number है, कोई कोहिनूर का हीरा नहीं है जो Ladkiyan संभाल कर रखेंगी। और इस चीज की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कहीं उससे number मिसप्लेस ना हो गया हो, क्योंकि Ladkiyan किसी भी चीज को संभाल कर नहीं रख पाती हैं। तो भाइयों अब चलते हैं चौथी वजह की तरफ। भाइयों आपने कई बार देखा होगा कुछ Ladkiyan शाय होती हैं और बहुत ज्यादा शर्मीली होती हैं। ये Ladkiyan उस वक्त तो number ले लेती हैं, उस वक्त तो खाली मुट्ठी खोलनी होती है और बंद करनी होती है, लेकिन जब अगले दिन call करने की बारी आती है तो ये सोचती हैं कि यार उस लड़के को call करूं या ना करूं, करूं तो उसको क्या बोलूं। ये सब शर्मीली Ladkiyan ही सोचती हैं और इस तरह की Ladkiyan बहुत ही ज्यादा कम होती हैं। और उनके मन में ये ख्याल भी आता है कि यार जिस लड़के का मैं number lekar aayi हूँ है तो वो एक अनजान लड़का, मैं तो नहीं करती यार उसे call. तो कहीं ना कहीं ये वजह भी होती है जिसकी वजह से लड़की आपको कई बार call नहीं करती है। तो अब चलते हैं पांचवी और आखिरी बात की तरफ जो आपको खुश कर सकती है अगर आप किसी लड़की को अपना number देकर आए हो तो। यहाँ भी मैं आपको अपना ही एग्जाम्पल दूंगा। देखो भाई, एक दिन मैंने एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एक लड़की को number diya था जिसकी एज मेरे को देखने में थोड़ी सी ज्यादा लग रही थी और वो लड़की मेरी तरफ बार बार देख रही थी, जिसके चलते मैंने उसको अपना number दे दिया था। और उसकी call मुझे एक महीने बाद आई थी। फिर धीरे धीरे जब हमारी बातें होने लगी तो उसने मुझे बताया कि वो मैरिड है, जिसके चलते मैंने उससे बात करना छोड़ दी थी, क्योंकि यार मेरा ओपिनियन ये है कि किसी का बसा बसाया घर नहीं उजाड़ना चाहिए। और कई बार आप नीचे कमेंट करके कहते हो ना कि यार मेरे पड़ोस में एक भाभी रहती है उसे कैसे पटाएं, या एक शादीशुदा औरत है उसे कैसे पटाएं। इसलिए मैं इनको पटाने के टिप्स आपको नहीं देता हूं, क्योंकि यार किसी का बसा बसाया घर उजाड़ना अच्छी बात नहीं होती। खैर जो पांचवा पॉइंट था, मतलब पांचवें पॉइंट की जो मेन बात थी वो ये थी कि जब आप लड़की को number देकर आते हो तो कई बार लड़की की call देर से भी आती है और इसके चांस बहुत ही ज्यादा कम होते हैं। अगर बंदी को call करना होता है तो दो तीन दिन में कर देती है या मैक्सिमम एक हफ्ते में कर देती है। इसके बाद आपको उसके ख्याल दिमाग से निकाल देने चाहिए कि उसकी call आपको आएगी। तो भाई ये कुछ बातें थी जो आपकी डेफिनेटली हेल्प कर सकती है अगर आप किसी लड़की को अपना number देकर आए हो तो। तो भाई video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना और इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे youtube channel love Gupshup को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर देना। और अगर इसके बाद भी आपका कोई इंपॉर्टेंट सवाल है तो नीचे कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपका कोई दोस्त है जो किसी लड़की को number देकर आया और उस लड़के पर अभी तक call नहीं आई है तो उस दोस्त में इस video को जरूर शेयर कर देना, उसकी हेल्प हो जाएगी। तो आते हैं भाई नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।